नमस्ते स्वागत है आप सभीकार आजस्तान बुलेटिन में और मैं हूँ आपके साथ सलोनी सार सर आप देख रहे हैं न्यूस फ्लेश खबर स्वाइपूर से भारते किसान संग लागत के आधार पर लापकारी मुल्य के लिए आज देश व्यापी धर्णाव प्रदेशन किया जिसमें भीलवाडा चिले की किसान भी जिला करेक्टरी पर ग्यापन वधर्णा प्रदेशन किया भारते किसान संग चिलाद्यक्ष ब माल 16-10% ही खरीती है जबकि किसानों न्वे प्रतिशत माल मंण्यों के बहर वियापारी खरीते हैं एमस्पे से नीचे मंण्यों मेवा मंण्यों के बहर कोई भी किसान का माल ना खरिदें अगर कोई ऐसा करता है तो उसके खिलाफ सक्त कानून बनाया जाए किसानों का माल खरीदने वाले व्यापारियों का पंजियन हो ताकि किसानों के साथ धोका धड़ी ना हो सके अगर कोई भी विवाद होता है तो वेयापारी किसानों के विवाद को हल करने के लिए हर जीले पर अलग से किसान कोड बने इसमें उनका इस्थानिय सतर पर निस्तारन किया जाए किसानों के नाम पर Binis सभी फडजी NGO को बंद हो वा उसके खिलाफ सक्त कारवाही हो जिसे किसानों का हग किसानों को मिल सके अफीम किसानों के लिए जारी होने वाले अफीम निती 2020-2021 में भी पहले की तरह आन्शिक सुधार कर अफीम किसानों को भारत सरकार राहत दे अफिम निती फसल 2021-2022 में अफिम उत्पादन किसानों को 50 के आसत्व नियूंतम मार्फिन के आधार पर अफिम फसल के लाइसेंस इस वर्ष भी दिये जाए अफिम बुआई के शिक्तरपल विबिन श्रेणियों में दिया जाता है वह इसको दो श्रेणियों में ही दिया जाए अफिम फसल मौसम आधारित फसल है अच्छा मौसम होने पर उत्पादन अच्छा होता है नौसम खराब होने की स्थिती में इन सभी कारणों से अफिम उत्पादन का कम होता है वो किसान अफिम निती के नुसार असत मार्फिन पूरा नहीं कर पाते है अता तीन वर्ष के असत को आधार मान कर लाइसेंस लिया जाए वो इसका इस्ताय आदेश होना चाहिए मुखिया लंबरदार हर एक दो वर्ष में बदलने की विभाग की प्रक्रिया है पर जमीनी स्तर पर ऐसा नहीं है बहुत से गाउं में आठ से दस बर्षों से अन्या नामों के सहारे वही के वही बने हुए है उचिस्तरिय जाज करवाकर इन एवजी मुखियाओं को जो आठ से दस साल से जमे हुए है उनको तुरंत प्रभाव से हटाये जाए वह लंबरदार चेन में विभाग विंदो को करता है इस पर विचार किया जाए चिस्तरान प्रांत पाध्यक्ष पद्रिलाल जाट संभाग सहमंतरी सत्तनारायन जाट जिला युवा प्रमुक राम कुमार जाट पर्यावरन प्रमुक बहरुदास वैशनों सही सेकड़ो किसान उपस्तित थे दारस सरकार को तर्मा प्रदसन कर ज्यातन बेगा जिला क्लेक्ष तुलिवारा की मार्था जिसमें मांतियों की लिए कि निम्तर वहस्तों कंसे पर मार्थति के आदार पर अगधानी हसल भश्रोक स्यारी जाए गखाँ लुग्ष हना का सरकार की सिप्येस कबिती वागू怎麼 करने की यहजना है इससे अपनकिसान पर बंबंशान होने की संभावना है अगर अपी में CPS को बेती लादी होती तो और दूसरा प्रगान मंत्री भार्स सरकार को जिजा क्लेक्टर बुलोरा के मात्यम से आज ग्यापन बेजा जिसमें मांग की गई कि सरकार नितन समर्थन मुल्य किशानों को हर वर्स जारी करती है जिसमें सरकार या उसकी एजेंशियां 6-10% से अधिग्मी करिप पाती है बाकि किशानों को उने पहने दामों पर माल बाजार या मन्लियों में या दूचे लिए पर बेचना परता है तो भारत सरकार ऐसी वरिष्टा करें कि नितन समर्थन मुल्य नहीं है या पर ये अपना जो बी प्रोड़क्त या उपधन बाजार में ग्रेशता है अधितना खुद्रा मुल्य लिपता हो और किसान का माल नितन समर्थन मुल्य के उपर खरीदा जाता है तो इस पर भारत सरकार को बहुत करना चाहिए और किसानों को रहाब करी मुल्य के उपर विचार करना चाहिए और ऐसी वरिष्टा करनी चाहिए कि मुंतन समर्थन मुल्य के से नीचे किसान का मौल कहीं बीके हैं भारत सक्राड़ ने जो तीन अध्यादेश से अभी जो खिसान हित्मे पारिक किये हैं, भारती किसान समिक्स का विरोग नहीं करता है, पर इसमा हैंसिक संसोगन तो इसमें कुछ कमिया है, उसमें उस कमियां को सुदार करके किसान हित्मे में लेना चाहिए, बगर वाल के किसान हित्या किसान हित्में विरोग तो दूष्टार करें, उसमें लेना चाहिए, पतार नहीं करता हैंसिक संस्यादेश एक्स का विरोग नहीं करता हैंसिक विरोग घ्यायदा।